हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद जय राजधानी। मैं doctor Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya जोबनेर JAIPUR से स्वागत करता हूं आप सभी का फूल गोभी की खेती के पार्ट टू में। आ गए होंगे सभी भाई, आ जाए वो, आ जाओ, अंधेरा है अभी, पूरा खुला भी नहीं है मामला। मानस एक कमेंट पूरा एक बार ऊपर किसका रुक जाए, रुक, रुक, पूरे दिख ही नहीं रहे। आ जाए भाई, आ जाओ on the class. Very good morning भाई। ऊपर दिखा इसको, पूरे कमेंट नहीं दिख रहे, क्या दिखा रहे हो? दिखा दिखा, और दिखा, बस बस। वेरी गुड मॉर्निंग। दो दिन से कल क्लास हो नहीं पाई, दो दिन से शाम वाली नहीं हो पाई, बड़ा अनकंफर्ट सा हो गया। आ जाए आ जाए, शेयर कर दे जब तक मैं एक आधी घूंट ले लूं चाय की, शेयर कर दे। उत्तर प्रदेश के छात्रों की तरफ से भाई धन्यवाद विवेक जी का और बिटिया एकता का। चलिए शुरू करते हैं, हो गई बहुत इतनी चाय। आज हम लोग क्लाइमेट शुरू करेंगे, तो आज हमारा टॉपिक रहेगा Cultivation of cauliflower part two, फूल गोभी की खेती, दूसरा भाग है इसका। इसको रिफ्रेश करें एक बार। तो यहां पर हम सीधा चालू करेंगे क्लाइमेट से, जलवायु से। कैसी चाहिए फूल गोभी को जलवायु, क्या जलवायु इसके लिए बढ़िया होती है? तो इसको चाहिए ठंडी और नम जलवायु, ठंडी और cold and wet, wet wet wet, cold and wet climate. ठंडी नम चाहिए फूल गोभी को, ठंडी व नम जलवायु फूल गोभी को बीरा रे। ठंडी और नम चाहिए, थोड़ी सी नम मेरा दे दो, थोड़ी सी ठंडी दे दो, लग जावे मोटा मोटा फूल। याद, फूल गोभी तापक्रम और प्रकाश के प्रति जो ना बहुत ज्यादा सेंसिटिव होती है, संवेदनशील होती है। फर्क पड़ता है इसके ऊपर टेम्परेचर का और लाइट, इन दोनों से यूं कह सकते हैं कि प्रकाश और तापमान दोनों से होती है संवेदी।
ताप व प्रकाश से क्या होती है भाई? संवेदी होती है, सेंसिटिव होती है, फर्क पड़ता है इसके ऊपर। थोड़ा टेम्परेचर ज्यादा या कम हो गया, फर्क पड़ेगा इसके ऊपर। समझ में आ रहा होगा हर बच्चे को भाई। तो फूल गोभी जो होती है तापमान से और प्रकाश की जो अवधि होती है, प्रकाश की अवधि, ड्यूरेशन ऑफ लाइट, इन दोनों का इसके ऊपर फर्क पड़ने वाला है, इनसे बड़ी सेंसिटिव होती है। ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि निम्न में से कौन सी वाली सब्जी है जो तापमान और प्रकाश की अवधि के प्रति ज्यादा ही सेंसिटिव है, ज्यादा संवेदनशील है। तो answer will be cauliflower, cauliflower. इसमें जो कर्ड बनेगा, खाते क्या है? बोला सर अब तो फूल खाते, उस फूल को बोलते क्या है? कर्ड, कर्ड। तो कर्ड बनने के लिए तापमान देख लेते हैं भाई, कर्ड तो सारे जानते होंगे। कर्ड बनने के लिए तापमान, कर्ड क्या होता है सारे बच्चे जानते हैं, कर्ड खाने वाला भाग, edible part, edible part, edible part, खाने वाला भाग। तो कर्ड बनेगा 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर। फूल गोभी को कर्ड बनाए लो 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड, 20 से वेरी मोस्ट, हर क्वेश्चन मोस्ट है। 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसमें कर्ड बनता है। क्वेश्चन है very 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 most. लेकिन अगर सर, सर्दी वाले प्रदेश है, टेम्परेट रीजन है, सर्दी वाले प्रदेशों में इसको बोया जा रहा है, temperate region. What is temperate region? ठंड वाले क्षेत्र, शीतोष्ण प्रदेश, ऐसे कह सकते हैं आप, शीतोष्ण क्षेत्र। तो वहां का अलग टेम्परेचर है, वहां पर कर्ड बनेगा इसके अंदर 10 से 16 डिग्री सेंटीग्रेड पे, 10 से 16 डिग्री सेंटीग्रेड। तो कर्ड बनाए लो 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड। सर्दियों वाले क्षेत्रों में 10 से 16 डिग्री सेंटीग्रेड। कल के लिए नहीं छोड़ना, आज ही कर डालने का, हर बच्चे को याद होना चाहिए। बोला कर्ड बनने के लिए वही नॉर्मली टेम्परेचर चाहिए 20 से 25, 20 से 25, 20 से 25। लेकिन अगर सर्दी वाली किस्म है, शीत प्रदेशों वाली किस्म है, सर्दियों में बोया जा रहा है, अलग ही वेराइटी है जो विंटर वेराइटीज है, तो शीत प्रदेशों में बोई जाती है, वहां पर तो 10 से 16 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही बन जाता है तेरा कर्ड। कर्ड तो दो प्रकार की बात होगी भाई, नॉर्मली 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे बनता है, लेकिन जो सर्दी वाली किस्म है जो शीतोष्ण प्रदेशों में बोई जाती है 10 से 16 भाई, 10 से 16। चलिए सीधा ले चलते हैं आपको बीज दर के ऊपर, सीड रेट, सीड रेट ये आ गई तेरी सीड, ये सीड हो गया, ये रेट हो गई, बोले दो बीज दर, बीज दर। तो बीज दर इसके लिए भैया नॉर्मली जो बीज दर होती है अगेती किस्मों के लिए होती है 600 से 750। अर्ली वेराइटी अगेती किस्में, अर्ली वैरायटी या अगेती किस्में 600 से 750 ग्राम, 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 600 से 750 ग्राम। कितना ले मैं बीज, बीज 600 से 750 ग्राम प्रति हेक्टेयर।
तो अगेती रे 600 से 750 ग्राम प्रति हेक्टेयर। अगेती बोते कब भाई? मई से मध्य जून तक। अगेती किसमें जो होती है अर्ली वेराइटी होती है, उनको कब बोते हैं? मई से मध्य जून तक। मई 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 तमाशा मई, मई से मध्य जून, हुंद्याला में, भर हुंद्याला में। अर्ली वैरायटी जो कब होते हैं भाई? भयंकर गर्मी में, है ना, जब मतलब लुए चल रही होती है वो वाला टाइम होता है। और यहाँ टेम्परे ये अगेती वाली जो किस्म है वहां बीज दर हो गई 600 से 750 ग्राम, 600 से 750 ग्राम। अब लेते हैं मध्यम या पछेती का। मध्यम बोले तो मीडियम ड्यूरेशन, एवं पछेती बोले तो लेट वैरायटीज। पछेती किसमें हो? तो मीडियम एंड लेट वैरायटीज। तो यहां पर जो बीज दर चाहिए वो कम चाहिए, 375 से 500 ग्राम चाहिए, तीन सौ पिचहत्तर से तीन सौ पिचहत्तर से पांच सौ ग्राम चाहिए, आधा किलो तक चाहिए, थोड़ी कम हो गई, तीन सौ पिचहत्तर से पांच सौ ग्राम प्रति हेक्टेयर। मुझे लग रहा है सभी को समझ में आता चला जा रहा है, सबको समझ में आ रहा है। आगे तीरे 600 से 750 मध्यम वाली पछेती वाली, याद आज ही कर लेने का, आज मैं कल पता नहीं क्या क्या मेरे पास क्या क्या पढ़ूंगा मैं, तो आज ही कर लेने का। अगेती वो अगेती कर रहे हैं, अर्ली वैरायटीज जो मई मई से मध्य जून तक बोई जा रही है, वहां पर 600 से 750 ग्राम बीज प्रति हेक्टेयर चाहिए, राइट है भाई। और मध्यकालीन और पछेती वाली जो किस्में है वो जुलाई अंतिम सप्ताह से अक्टूबर के द्वितीय सप्ताह में कब बोलते हैं भाई? जुलाई अंतिम सप्ताह से, ये वाली है जुलाई लास्ट वीक, जुलाई के लास्ट वीक से अक्टूबर का सेकंड वीक तक से लेके अक्टूबर सेकंड वीक तक बोलते हैं भाई। समझ में आ गया? हम्म मीनू बेटी कह रही है जी शाम को पता चला साढ़े छह क्लास लगेगी, नींद उड़ गई मेरी तो पांच बजे ही। बहुत अच्छी बात है बेटा, नींद उड़ जानी चाहिए, है ना। क्लास लेने के लिए बहुत एक्साइटेड रहती हूँ, रहना भी चाहिए बेटा। जब तक आप इसको पैशन नहीं बनाओगे ना अपनी, मतलब यूं आनंद नहीं बढ़ाओगे तो सक्सेस मिलेगी भी नहीं। आप यूं सिर्फ पढ़ रहे हैं भाई पढ़ना पड़ेगा, क्लास ये तो लेनी पड़ेगी, एग्जाम आ गई, ऐसे नहीं, एंजॉय आना चाहिए। तो ये मध्यकालीन या पछेती कब होते हैं? जुलाई लास्ट वीक से अक्टूबर का सेकंड वीक बोलते हैं। और यहाँ पर बीज दर भी निकल के आ चुकी है 375 से 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर। लग रहा है मुझे लग रहा है याद हो गया। अगेती रे छह सौ साठ सौ साढ़े सात सौ, अगेती किसमें छह सौ से साढ़े सात सौ, अगेती किसमें छह सौ से साढ़े सात सौ, और मध्यकालीन और पछेती पौने चार सौ से पांच सौ, तीन सौ पचहत्तर से पांच सौ ग्राम प्रति हेक्टेयर। फूल गोभी में एक हेक्टेयर अगर नर्सरी तैयार करनी है आपको, वन हेक्टेयर नर्सरी तैयार करनी है आपको कितनी, थोड़ा पतला कर लेते हैं भाई इसको, नर्सरी तैयार करनी है आपको एक हेक्टेयर के लिए, तो आपको करना पड़ेगा डेढ़ सौ वर्ग मीटर एरिया में नर्सरी तैयार एक हेक्टेयर के लिए। तो कितना एरिया में नर्सरी तैयार करनी पड़ेगी? 150 मीटर स्क्वायर में आपको नर्सरी बनानी पड़ेगी। अगर एक हेक्टेयर के लिए आपको चाहिए ना, एक हेक्टेयर के लिए, तो कितने एरिया में करोगे? डेढ़ सौ मीटर स्क्वायर, डेढ़ सौ metre square. Very most question. एक हेक्टेयर फूल गोभी बोनी है, वन हेक्टेयर में बोनी है तो वहां पर हमारा रहने वाला है डेढ़ सौ वर्ग मीटर एरिया, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ वर्ग मीटर में बो, एक हेक्टेयर में पौध को लगा लो, डेढ़ सौ वर्ग मीटर में नर्सरी तैयार करो, एक हेक्टेयर में लगा डालने का, लगा डालने का। इसकी पौध तैयार होती है तीन से चार सप्ताह में, एक महीने में पौध तैयार, पौध तैयार तीन से चार सप्ताह। तो मुझे लग रहा है बीज दर कराने में मैं कामयाब रहा हूं। अगेती किस्मों में 600 से 750 ग्राम प्रति हेक्टेयर। अगेती किस्मों को बोने का टाइम मई से मध्य जून है, और मध्यकालीन और पछेती किस्में वो जुलाई लास्ट सप्ताह से लेके अक्टूबर के दूसरे सप्ताह तक बुआई, बुआई उसकी होती है। और वहां पे जल, वहां पे बीज दर है वो पौने चार सौ से 500 ग्राम है। एक हेक्टेयर अगर नर्सरी तैयार करनी है तो वहां मुझे डेढ़ सौ वर्ग मीटर जगह चाहिए उसकी नर्सरी तैयार करने के लिए, ताकि एक हेक्टेयर में पौध लग जाए और तीन चार सप्ताह में है तैयार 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 पौध पौध पौध, एक महीने के लगभग पौध तैयार। चलिए अब आ गया मस्त वाला जिसका इंतजार आपको रहता है, बोले तो improved varieties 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 varieties, improved varieties varieties, उन्नत किस्में, हिंदी में है उन्नत किस्में, इंग्लिश में तो इंप्रूव्ड वैरायटीज। पहले अगेती ले लेते हैं, अगेती, अगेती फूल गोभी, अगेती किस्में कौन कौन सी है? Early varieties, in English early varieties, ये अर्ली वैरायटीज। सबसे पहले ये पूषा अर्ली सिंथेटिक, पहली पहली अगेती फूल गोभी Pusa early synthetic, Pusa early synth, early नाम ही आ गया ना भाई, अर्ली तो नाम ही आ गया, इट मींस अगेती है, अगेती है। पूसा अर्ली सिंथेटिक, अगेती है, अगेती है। पूसा अर्ली सिंथेटिक, अगेती है, अगेती है। पूसा अर्ली सिंथेटिक, राइट। फिर अर्ली कुंवारी, अगेती, ये भी अर्ली नाम आ गया भाई, अर्ली कुंवारी, इसका मतलब अगेती फूल गोभी है, अगेती फूल गोभी है। पूषा दिफाली, पूषा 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 तो आपको ध्यान आई आ रहा है, इसे निकली हुई है सब। पूषा दीपाली अगेती फूल गोभी रे, पूसा अर्ली सिंथेटिक अर्ली कुंवारी भी अगेती, पूषा दीपाली भी अगेती, राइट भाई। फिर है पूषा केतकी, मूली की थी चेतकी, इसकी है केतकी, पूषा केतकी। इसमें ऋषिनेश नहीं लगता भाई, ऋषिनेश रेजिस्टेंट है ये, एक डिसऑर्डर होता भी बात करेंगे सबकी इनकी, तो ये ऋषिनेश प्रतिरोधी होती है, ऋषिनेश प्रतिरोधी, ऋषिनेश प्रतिरोधी। मुझे लग रहा है समझ में आता है, चला जा रही। पूषा अर्ली सिंथेटिक अगेती गोभी, पूषा अर्ली सिंथेटिक अगेती गोभी, अर्ली कुंवारी अगेती गोभी, पूषा दीपाली अगेती गोभी, पूषा है केतकी अगेती गोभी। फिर आ गई अर्ली पटना, जिनमें अर्ली लग गया उनको तो अगेती अपने आप ही होगी वो तो। तो अर्ली पटना अगेती गोभी और पंत गोभी तीन, ये पंतनगर से निकली है भाई, पंत गोभी तीन, पंतनगर हिंदुस्तान का पहला एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी, गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर उत्तराखंड, उधर से निकली पंत गोभी तीन। एक पूसा कार्तिकी, पूसा कार्तिकी, यह अगेती है सारी, तो इनको तो कर लेते हैं भाई कल, फिर आगे पचेती को ले लेंगे। तो पूषा ये कौन कौन सी हो गई? पूसा अर्ली सिंथेटिक हो गई, अर्ली कुंवारी हो गई, पूसा दीपाली हो गई, पूसा केतकी हो गई, अर्ली पटना हो गई, पंत गोभी तीन हो गई, पूसा कार्तिकी हो गई। ये सारी की सारी कहां से ए, कौन सी वाली किस्म है? बोला सर अगेती है, early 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 varieties है, ठीक है भाई। तो अगेती गोभी पूसा अर्ली सिंथेटिक, अगेती फूल गोभी अर्ली कुंवारी, अगेती फूल गोभी पूषा दीपाली, अगेती फूल गोभी पूषा केतकी, अगेती फूल गोभी अर्ली रे पटना, अगेती फूल गोभी पंत गोभी थ्री, अगेती फूल कबीर वर्ड ले लेते भाई, पूसा अर्ली सिंथेटिक, अगेती फूल गोभी अरली कुंवारी पूसा दीपाली, अगेती फूल गोभी कबीरा, अगेती फूल गोभी पूषा केतकी, अगेती फूल गोभी अरली पटना अगेती पंत गोभी तीन बितेरी, अगेती फूल गोभी कबीरा, अगेती फूल गोभी पूषा कार्तिकी अगेती है पूसा अर्ली सिंथेटिक, अर्ली कुंवारी अगेती गोभी, पूसा दीपाली अगेती कबीर, पूसा दीपाली अगेती, पूसा केतकी अगेती फूल गोभी, अर्ली पटना अगेती, पंत गोभी थ्री अगेती फूल गोभी, पूसा कार्तिकी कबीर, पूसा कार्तिकी। कितनी तो वैरायटी है, तीन और तीन छह सात वैरायटी है। अगेती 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 भी होनी चाहिए, अगेती की तो अर्ली में तो वैसे अगेती वैसे याद हो जाता है। तो पूसा अर्ली सिंथेटिक, अगेती फूल गोभी, अर्ली कुंवारी पूसा दीपाली, अगेती फूल गोभी कबीर, अगेती फूल गोभी, पूसा केतकी अर्ली पटना, पंत गोभी थ्री, पूसा कार्तिकी अगेती गोभी, Pusa early synthetic Kabir, Pusa early synthetic. सात वैरायटी है, सात काउंटिंग। पूसा अर्ली सिंथेटिक है ये अगेती फूल गोभी, अर्ली कुंवारी पूसा दीपाली, अगेती फूल गोभी कबीरा, अगेती फूल गोभी, पूसा केतकी अर्ली पटना, पंत गोभी थ्री, पूसा कार्तिकी पूसा अर्ली सिंथेटिक, सारी अगेती फूल गोभी कबीरा। याद लास्ट पूसा एक एक सात है, ऐ सात। पूसा अर्ली सिंथेटिक, अगेती फूल गोभी, अर्ली कुंवारी पूसा दीपाली, पूसा चेत की अगेती कबीरा, पूसा चे केत की अगेती, केत की केत की चेत की मूली की चेत, अर्ली पटना अगेती रागोबी, पंत गोभी थ्री अगेती, पूसा कार्तिकी अगेती गोभी, Pusa early synthetic Kabira, Pusa early synthetic. चलिए हम आपको सीधा ले चलते हैं पछेती किस्मों के पास, लेट वैरायटीज। आइए वेलकम है आपका लेट वैरायटीज में। लेट वैरायटीज पछेती, पछेती, पछेती में देखिए कौन कौन सी आती है। पछेती में तो पूसा स्नोबाल, पूसा स्नोबाल, पछेती रे पछेती गोभी, पूसा स्नोबाल। एक पूसा स्नोबाल होती है, एक पूसा स्नोबाल के वन होती है भाई। दूसरी होगी पूसा स्नोबाल के वन। हिंदी में लिख देते हैं, अब हिंदी में क्या है, ऐसा क्या हो गया। लो भाई, पूसा स्नोबॉल एक, पूसा स्नोबॉल केवन, ये लो दो वैरायटी हो गई। उसके बाद पूसा हिमज्योति, अगली कौन सी आई भाई? पूसा हिमज्योति, पूसा हिमज्योति। देखो इसके नाम में क्या, हिम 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 बोले तो बर्फ, पहाड़। तो ये भैया ऑफ सीजन किसमें, एक तो और पहाड़ों में बोई जाती है, ऑफ सीजन वैरायटी है ये। ऑफ सीजन समझ रहे हो, जब सीजन ही नहीं है गोभी का उस समय बोई जा रही है। तो एक तो ऑफ सीजन वैरायटी हो गई है और पहाड़ी क्षेत्रों में बोई जाती है अप्रैल से जुलाई तक, पहाड़ी क्षेत्रों में अप्रैल से जुलाई। ये लो, तो पूसा हिमज्योति, हिमज्योति ऑफ सीजन किस्म है Pusa Himjyoti, Himjyoti off season variety, पहाड़ी क्षेत्रों में अप्रैल से जुलाई, अप्रैल से जुलाई, अप्रैल से जुलाई। ये दोनों भैया ये मीडियम और पछेती एक जैसी होती है भाई साहब, है ना, एक जैसी होती है, ज्यादा फर्क नहीं होता इनमें, लगभग टाइम वही करीब करीब वही रहता है इनका। तो ये इसके बाद चलते हैं पूसा शंकर दो, अगली वैरायटी आ गई पूसा शंकर दो, पचेती, ओ पचेती, पूसा शंकर दो। पूसा शरद, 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 आई रे आई रे पूसा शरद, ये भी पचेती फूल गोभी है। पूसा सुप्रभा, पूसा सुप्रभा, सुप्रभा, पूसा सुप्रभा। Hisar one, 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 Hisar one, तो ये फिर पचेती आ गई। हिसार जो वन है ये भी ऑफ सीजन वैरायटी है भाई, और साल्ट टॉलरेंट भी है, मतलब इसमें लवण प्रतिरोधी भी। तो एक तो ये आ गई ऑफ सीजन वैरायटी, बिना सीजन के बो सकते हैं। हिसार वन, पूसा हिमज्योति, दोनों ही है ऑफ सीजन वैरायटी, दोनों ही है पचेती कबीरा, दोनों ही है पचेती। इसके अलावा साल्ट टॉलरेंट भी है, लवण प्रतिरोधी भी होती है तेरी हिसार वन, लवण प्रतिरोधी भी होती है, राइट है भाई। पूसा अगहनी, पूसा अगहनी, भैया समय बदल गया है, साढ़े छह का टाइम कर दिया है मैंने, व्हाट्सएप ग्रुप पे अपडेट कर दिया था, कल भी किया था, आज भी सुबह डाल दिया था, पूरा उस पर लिख के डाल दिया था। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर ले ताकि आप अपडेट रहे कहां क्या हो रहा है।
चलिए भाई आगे चलते हैं। देखो रमेश स्वामी जी, मैं आपसे निवेदन करूंगा प्लीज अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं है तो इस तरह कमेंट आप नहीं करें। कल भी आपका बेड कमेंट था एक, रमेश स्वामी जी प्लीज व्हाट्सएप पे भेजो ना, सारी पीडीएफ डाल दी भाई, अब क्या तू हद कर दी यार, ऐसे क्यों करते हो बेटा? आपका कल भी एक नेगेटिव कमेंट था, ऐसे नहीं करना बेटा। आप पर्सनल चैटिंग कर रहे थे कल भी, पर्सनल नहीं करना यहाँ, फिर भी मैंने आपको केवल आपका कमेंट डिलीट किया, आपकी वो नहीं डिलीट किए, हाइड नहीं किया, फिर भी मैंने कहा चलो कोई बात नहीं। पूसा स्नोबाल, पूसा स्नोबाल केवन, पूसा हिमज्योति, उसके बाद में पूसा शंकर दो, पूसा शरद, पूसा सुप्रभा, हिसार वन। हिसार वन क्या होगी? ऑफ सीजन वेराइटी होगी भाई, ऑफ सीजन वेराइटी होगी, साल्ट टॉलरेंट होगी। पूसा अगहनी, पूसा कौन सी आ गई? अगहनी। पूसा सिंथेटिक अगली हो गई, पूसा सिंथेटिक। उसके बाद पंत शुभ्रा हो गई ना, पंत शुभ्रा उधर आ गई। डी नाइनटी सिक्स नहीं हुई, वो तो सुबह नहीं हुई, पंत शुभ्रा नहीं हुई ना अभी, वो पूसा सुप्रभा हुई है। पंत शुभ्रा ये भी है, पंत शुभ्रा, शुभ्रा है ना, ये भी हुई पंत शुभ्रा। डी नाइनटी सिक्स, ये सारी की सारी पछेती रे पछेती। और इंप्रूव्ड जापानीज, इंप्रूव्ड जापानीज, तो ये भैया पछेती हो गई। एक बार मैं ले लेता हूं वो आपका बना बना एक चार्ट, जिससे आपको साफ साफ दिखती रहे एक जगह, ये रही, ये पूरी आ गई। अब इनके साथ ही हम लोग ना सॉन्ग गा लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं, लेकिन याद कर डालने का भाई लेट वेराइटीज को, ठीक है, लेट कॉलीफ्लावर्स को। तो पचेती, पचेती कौन कौन सी आई? पूसा स्नोबाल पचेती फूल गोभी, पूसा स्नोबाल केवन, पूसा हिमज्योति पछेती गोभी, पूसा शंकर दो कबीर, पूसा शंकर दो, पूसा शरद है पछेती फूल गोभी, पूसा सुप्रभा, हिसार वन भी पछेती फूल गोभी, पूसा अगहनी पछेती कबीर, पूसा अगहनी पछेती, पूसा सिंथेटिक पछेती फूल गोभी, पंत सुबरा पछेती, D ninety six, D ninety six पछेती फूल गोभी, improved Japanese Kabira, improved Japanese. ऐसे कैसे याद होनी चाहिए भाई सारी की सारी। बेटा मैंने व्हाट्सएप ग्रुप सबको जोड़ दिया। रेखा जी आप ऐसे नहीं लिखे बेटा, आपने अगर पहले कोई बहुत पहले डाला हो, नीचे निकल कर दोबारा डाल देते आप, सारों को जोड़ रखा, एक भी बच्चा सिंगल नहीं मिलेगा जिसने मुझे मैसेज किया हो और मैंने उसको वापस लिंक नहीं डाला हो, कोई कह ही नहीं सकता। अब किसी का रह गया बहुत पहले, एक हजार से ऊपर पर डे के मैसेज आते हैं, एक हजार दो दो हजार आते हैं, तो वापस डाल देना था, नीचे निकल गया तो कोई।
ठीक है। पूसा स्नोबाल पचेती फूल गोभी, पूसा स्नोबाल खेवन, पूसा हिम ज्योति पचेती फूल गोभी, पूसा शंकर दो कबीर, पूसा शंकर दो, पूसा शरद पचेती फूल गोभी, पंत सुप्रभा हिसार वन भी पचेती फूल गोभी, पूसा अगहनी कबीर, पूसा अगहनी, इसको बेटा साइलेंट कर। पूसा सिंथेटिक पचेती फूलगोभी, पंत सुबरा पचेती, डी नाइन्टी सिक्स बी पचेती फूलगोभी, इम्प्रूव्ड जैपनीज कबीरा, इम्प्रूव्ड जैपनीज। याद कर डालने का, ऐसे दो या तीन बार गा लिया बस हो गया काम। पूसा स्नोबाल पचेती फूलगोभी, पूसा स्नोबाल केवन, पूसा हिम ज्योति पछेती फूलगोभी, पूसा शंकर दो कबीरा, पूसा शंकर दो, पूसा शरद है पछेती फूलगोभी, पूसा सुप्रभा हिसार वन है पछेती फूलगोभी, पूसा अगहनी पछेती कबीरा, पूसा अगहनी पछेती, पूसा सिंथेटिक पछेती फूलगोभी, पंत सुबरा पछेती, डी नाइन्टी सिक्स पछेती फूलगोभी, इम्प्रूव्ड जैपनीज। नहीं दिख रही, छोटी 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 हो जाएगी, मानो छोटी हो सकती
पूरी
छोटी, हम्म नहीं दिख लास्ट की दो तीन, ये दो तीन नहीं दिख रही ना, वो इतना सा से दब गई, नहीं दिख रही, इतनी दिखी। चलिए लास्ट एक बार फिर करते हैं, उसके बाद में चलते आगे। सबसे पहले पूसा स्नोबाल पछेती फूलगोभी, पूसा स्नोबाल केवन, पूसा हिम ज्योति पछेती फूलगोभी, पूसा शंकर दो कबीरा, पूसा शंकर दो, पूसा शरद है पछेती फूल गोभी, पूसा सुप्रभा हिसार वन भी पछेती फूलगोभी, पूसा अगहनी पछेती कबीर, पूसा अगहनी पछेती, पूसा सिंथेटिक पछेती फूलगोभी, पंत सुबरा पछेती, डी नाइन्टी सिक्स पछेती, इम्प्रूव्ड जैपनीज पछेती कबीर, इम्प्रूव्ड जैपनीज पछेती। सीधा चलते हैं खाद एवं उर्वरक पे।
सबको याद हो गई होगी। अगेती कौन सी थी? पूसा अर्ली सिंथेटिक अगेती, अर्ली कुंवारी अगेती, पूसा दीपाली अगेती फूल गोभी, पूसा राकेत की अगेती कमीना, पूसा केत की अगेती, अर्ली पटना अगेती फूल गोभी, पंत गोभी थ्री, पूसा कार्तिकी अगेती फूल गोभी, Pusa early synthetic Kabira, Pusa early synthetic tick tick tick. तो ये हो गया आपका वेराइटीज का काम खत्म। सीधा हम चलते हैं, आपको ले चलते हैं खाद एवं उर्वरक में, मैन्योर एंड फर्टिलाइजर। कितना मैं डालू खाद, कितना मैं डालू उर्वरक, हम बताएंगे आपको कितना फूल गोभी में डालना है खाद और उर्वरक। तो एक तो 250 से 300 क्विंटल तो आपको डालना है सड़ा हुआ एफ वाई एम, ठीक है भाई। कितना डालना है? 250 से, ए बापू, 250 से 300 क्विंटल प्रति हेक्टेयर एफ वाई एम डालने का। What is F Y M? Farm yard manure. What is F Y M? Farm yard manure, गोबर की खाद। मानस प्रताप सिंह को भी धन्यवाद दिया जा रहा है। विक्रांत प्रजापति जी कह रहे हैं मानस भाई को धन्यवाद, इतनी जल्दी उठ के प्रोजेक्ट, बिल्कुल ये इसके ये ये सारा काम संभालते। इधर कैसे बैठा है देखो, देखो देखो, ये है मानस प्रताप सिंह जी, टेक्निकल टीम के हेड है ये, सारा यही चलाते हैं। ऊपर तो देख भाई <laughs> सारा यही चलाते पूरा सिस्टम। हिला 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 हिला। चलिए बैठ जा। वर्मी कंपोस्ट खाद डालते हैं तो भी अच्छा रहता है। वर्मी कंपोस्ट इसका आधा ही डलता है, वर्मी कंपोस्ट इसका आधा डालना पड़ता है। वर्मी कंपोस्ट आधा, उसका डबल डलता है फिर गोबर, तो इससे आधा भी काम हो जाएगा। तो 250 से 300 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तो हो गया आपका। गोबर की खाद डाल दो, चाहे कंपोस्ट डाल दो, ये गोबर की खाद हो गई एफ I am, या डाल दो कंपोस्ट, लेकिन इतना डालना पड़ेगा, ठीक है भाई। और ये देखिए एफ I am जो होता है, गोबर की खाद होती है, उसमें मैंने बताया था, सुन ले राधा आधा चौथाई आधा, मतलब 0.5% नाइट्रोजन होता है, 0.25% फास्फोरस होता है और 0.5% होता है पोटास। तो गोबर की खाद में आधा चौथाई आधा। ये छोटे भाई का बच्चा है जी, बलराम जी का, बत, हाँ भतीजा कह दो, मैं ताऊ हूं इसका, है ना। जानते हैं ना मानस को, सब जानते हैं, आपसे बाद में जुड़े होंगे, मानस प्रताप सिंह जी को सब जानते हैं, बलराम जी का है, छोटे भाई का है ना। तो आधा परसेंट नाइट्रोजन हो गया, चौथाई परसेंट फास्फोरस हो गया और आधा परसेंट बेटा पोटास हो गया। गोबर की खाद की बात चल रही है, सुन ले राधा, आधा चौथाई आधा। और केवल गोबर ही हो तो डाई लगा के केच किया हुआ हो, डंग, गोबर के तो मोबाइल नंबर है बापू सैतीस पंद्रह पैंतीस, गोबर के मोबाइल नंबर रे सैतीस पंद्रह पैंतीस रा। तो गोबर में होता है zero point three to zero point seven percent nitrogen, zero point one to zero point five percent phosphorus और zero point three to zero point five percent potash. ये गोबर के मोबाइल नंबर है, याद हो गया। तो गोबर की खाद में क्या आता है? गोबर भी आता है, मूत्र भी आता है, बिछावन आता है, तो उसमें तो आधा चौथाई आधा हो गया। और अगर प्योर गोबर आ जाए, मान लो भैंस गोबर कर रही है, आपने डाई लगाया, दैट्स ए ग्रेट कैच, पूरा स्टेडियम तालियों से गूंज उठा, उसमें यह आएगा गोबर का मोबाइल नंबर। और अगर कचरे के साथ मिल गया, वो मूत्र के साथ मिल गया, तो वो फिर ये आएंगे, सुन ले ये राधा। तो ये हो गया गोबर की खाद। अब डालते हैं नाइट्रोजन, 120 किलो डालते हैं नाइट्रोजन। नाइट्रोजन तो 120 केजी पर हेक्टेयर तू डाल। नाइट्रोजन कितना डालते भाई? 120 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। उसके बाद में फास्फोरस 50, P two five पचास केजी पर हेक्टेयर। फिर आता है पोटास 60 केजी पर हेक्टेयर, के टू ये 60 केजी प्रति हेक्टेयर। तो गोभी तो नाइट्रोजन की दीवानी है, फूल गोभी को तो नाइट्रोजन बहुत चाहिए भैया। 120 kilo, 120 kilo, 120 kilo, 120 kilo, right है। चलिए अभी किसी एक का आप चाहो तो निकाल सकते हो, हम निकाल लेते हैं इसका फास्फोरस का, नाइट्रोजन निकाल लेते हैं, कोई सा निकालो, तो सारे सरल सवाल है बिल्कुल ही। चलिए फास्फोरस का निकाल लेते हैं। एक किसान है, उसको ना ये 50 किलो डालनी है, मान लो 50 केजी नाइट्रोजन प्रति हेक्टेयर डालना है उसको। उसका एरिया है वो मान लेते हैं भाई 4 हेक्टेयर है, ठीक है। उसके पास अमोनियम सल्फेट फर्टिलाइजर है, अमोनियम सल्फेट, तो कितना लेवे वो अमोनियम सल्फेट, कितना लेवे, देखना अभी डायरेक्ट निकाल देंगे बच्चे। अगर किसी को 50 किलो, सॉरी फॉस्फोरस लिया ना, नाइट्रोजन फॉस्फोरस P two O five, पचास किलो अगर किसी को फॉस्फोरस देनी है प्रति हेक्टेयर, देखो रवीना बेटी ने सबसे पहले निकाल दिया है 2000 किलोग्राम, बिल्कुल सही जवाब है 2000 किलोग्राम, सही जवाब है 2000। 50 इंटू चार दो सौ चाहिए, गलत हो गया बेटा, गलत हो गया। 1000, मधु यादव बेटी के लिए 1000, 1000 सही आएगा, 1000।
मीनू डायरेक्ट लिख रही है दो हजार। कैसे दो हजार कैसे आएंगे भाई? पांच सौ के बीस दो सौ तो डालना है, तो दो सौ के लिए तो एक हजार ही आएगा। करके देखो, चूंकि इसमें कितना होता है सर, बीस परसेंट होता है नाइट्रो, अरे यार ये नाइट्रोजन कर लेते फिर इसको, फिर अमोनियम सल्फेट कैसे आएगा? इसको नाइट्रोजन कर लो, चलो अमोनियम सल्फेट रहने दो, नाइट्रोजन कर लो, पचास किलो नाइट्रोजन देनी, सवाल तो करना है। अगर किसी को बीस किलो ही नाइट्रोजन देना होता भाई, अमोनियम सल्फेट फिर ऊपर नाइट्रोजन ही आएगा, तो कितना अमोनियम सल्फेट लेना पड़ता? कि सर लेना पड़ता सौ किलो नाइट्रोजन रख लो उसको, अमोनियम सल्फेट लिख दो। अगर किसी को एक ही देना हो तो सौ बटा बीस, किसी को एक किलो देना हो तो आपको पता वो नीचे रहता है, ये वाला वो ऊपर रहता है, नीचे आ जाता है। अब देना कितना है? देना है हमें चार हेक्टेयर में पचास किलो, तो इसका मतलब पचास इंटू चार के जी देना है भाई। तो ये कितना हो गया, ऊपर ये सौ का सौ है ही, ऊपर लिख दो उसको सौ बटा बीस, बीस है, और इधर को क्या हो गया पचास इंटू चार। देखते हैं किस कोई समझ गया क्या, एक हजार ही आएगा, वो तो आ गया ना, एक हजार ही आएगा, करने की जरूरत नहीं, तो केवल इसलिए कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं भाई, इससे न्यूमेरिकल वो फॉर्मूला बन जाए अपना, बाकी तो आ गया वो तो सबको पता है क्या आ गया। जीरो से कोई सा एक जीरो काट डालने का भाई, कोई सा काट लो, ये काट लो, ये दो से काट लेने का, तो कितना हो गया पचास इंटू दो का मतलब सौ, और सौ इंटू दस का मतलब एक हजार के जी, वो तो आ ही गया। लेकिन इसके हिसाब से अपने को न्यूमेरिकल वो बनाना है, फॉर्मूला, फॉर्मूला डेवलप करना है। उर्वरक की मात्रा बराबर ये क्या है पचास, तत्व की दी जाने वाली मात्रा, क्योंकि वो नाइट्रोजन कितना लिया था आपने देने के लिए पचास, तो तत्व की दी जाने वाली मात्रा ये केजी में आएगी, इंटू चार क्या था एरिया, क्षेत्रफल किसमें लेते हैं हेक्टेयर में, इंटू सौ बटा बीस क्या था उर्वरक में तत्व की मात्रा। बस numerical free free free, numerical free, सही। न्यूमेरिकल एक परमानेंट याद, एग्जाम में आते रहते हैं ये क्वेश्चन इस तरह से, ठीक है भाई, बहुत बार आते रहते हैं, सीधा सवाल है, बच्चे डायरेक्ट निकाल देते, बड़ी बात ये है, उनको सवाल की न्यूमेरिकल की जरूरत ही नहीं, उनको आइडिया लग जाता है इतना आंसर आएगा इसका। अब गुणा भाग अगर टेढ़े है तो भी आइडिया लग जाता है। अब लेते हैं time and method of sowing, कब करोगे बुआई, कैसे करोगे बुआई, कितना रखोगे गैप, तो ऑफ सोइंग, तो बुआई का समय व विधि, बुआई का समय विधि। तो अगेती जो वेराइटीज है, अर्ली वेराइटीज, हालांकि हम पहले बात भी कर चुके हैं, अगेती जो वेराइटीज है उनको बोते हैं मध्य मई से जून लास्ट, मध्य मई से जून अंत तक, रा जून अंत तक बोलते हैं, तक बोते हैं। अगेती कब हो गए? कहां से कहां? मध्य मई से जून लास्ट तक, जून लास्ट तक, मई जून में बोलते हैं, यूं कह दो। हाँ, अगेती किस्मों को दो। अब लेते हैं मध्यम सिंघम, मध्यम किस्मों को, मीडियम वेराइटीज। मीडियम वेराइटीज को बोने का टाइम है जुलाई अगस्त, जुलाई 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 अगस्त में बोलते हैं। उसके बाद लेते हैं पछेती लेट वेराइटीज, अलग अलग करते हैं क्लासिफिकेशन। अब पहले अपन ने क्या किया, मध्यम पछेती एक साथ ले ली थी, लेट वेराइटी ले लेते हैं। बोले तो पछेती किसमें, तो पछेती को बोने का टाइम है सितंबर मध्य से अक्टूबर, मिड सितंबर से, मिड सितंबर से लेके अक्टूबर तक। याद हो जाना चाहिए। आगे तीरे मध्य मई से जून लास्ट तक, आगे तीरे मध्य मई से जून लास्ट तक, मीडियम रे जुलाई अगस्त में, जुलाई अगस्त में, पछेती रे सितंबर बीच से अक्टूबर तक, पछेती रे मिड सितंबर से अक्टूबर। याद है? सभी को याद हो गया भाई। अगेती अगेती मध्य मई से जून लास्ट, मीडियम मीडियम जुलाई अगस्त में मीडियम जी। ओहो भाई चौमासा में मेन टाइम इसका चौमासो, उससे पहले बो दिया आपने महीने भर पर, चौमासा मतलब जुलाई अगस्त, अगर उससे एक महीने पहले बो दी तो वो अगेती हो गई मध्य मई से जून लास्ट तक। और अगर आप एक महीने के करीब लेट हो गई, एक डेढ़ महीने दो महीने लेट हो गए, तो वो पछेती का टाइम हो गया। तो मेन तो टाइम यही हो गया जुलाई अगस्त, इसे आगे पीछे हो जाना है। ठीक है भाई, अब चलते आगे। कितने दिन में पौध तैयार होती है? ऑलरेडी हम लोग इसको डिस्कस कर चुके हैं भाई। ये क्या हो गया? ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि लगभग तीन चार सप्ताह में पौध तैयार हो जाती है। कितने दिनों में पौध तैयार हो जाती है? थर्टी टू फोर्टी डेज या तीन चार सप्ताह, लगभग तीस चालीस दिन में लगभग पौध तैयार।
चार पांच सप्ताह, तीन चार सप्ताह, इतने में पौध तैयार हो जाती है ना। तीन चार सप्ताह, चार पांच सप्ताह, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता एक आध सप्ताह का, इसमें तैयार है। अब है आर इंटू आर कितने रखते हैं, क्वेश्चन भी चल रहा था काफी देर से कि सर कितनी रखते हैं गेप, तो अलग अलग वेराइटीज में अलग अलग है। <coughs> पहले अर्ली में ले लेते हैं, अर्ली आगेती किस्मों में क्या रखते हैं आर इंटू पे, तो यहां पर आर इंटू आर रखते हैं पैंतालीस, पी इंटू पी रखते हैं तीस, तो सीधा एक साथ लिख देते हैं ना आर इंटू पी बराबर पैंतालीस इंटू तीस, <coughs> अगेती पैंतालीस है तीस, अगेती पैंतालीस है तीस, अगेती पैंतालीस तीस। और मीडियम और पछेती, मीडियम और लेट, <coughs> मध्यम व पछेती किस्में, तो वहां पर आर इंटू पी मिलने वाला है आपको। <coughs> Supervisor की सेल्फ तैयारी कैसे करे भाई, बैठ के करे, टेबल लगा के करे, है ना भाई, और कभी बात कर लेंगे। तो आप पछेती और मीडियम हो तो साठ पैंतालीस, साठ पैंतालीस या साठ सेंटीमीटर इंटू पैंतालीस सेंटीमीटर, बिल्कुल। आगे तीरे चालीस पैंतालीस तीस रे, पछेती रे साठ पैंतालीस, साठ पैंतालीस, याद ओ अगेती पैंतालीस तीस, ओ पचेती साठ पैंतालीस, साठ पैंतालीस, साठ पैंतालीस। चलिए आगे चलते हैं। अगर अगेती जो है ना, ये अगेती किसमें और आपने उसको देर से बो दिया तो बटनिंग ज्यादा हो जाएगी। अगेती को आपने कहा कि नहीं मैं पछेती के टाइम पे बो लेता हूं, अगेती को अगर आपने को बनाने की कोशिश की पछेती, लेट बोने की कोशिश की तो बटनिंग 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 बटनिंग, एक विकार हो जाएगा बटनिंग। अगेती वेराइटी को बोने में लेट कर दिया मतलब उसको पछेती बनाने का दुस्साहस किया तो वहां पर हो जाएगा बटनिंग बटनिंग लेट। तो अर्ली को लेट बो दिया तो बटनिंग हो जावेगा बापू, बटनिंग हो जावेगा बापू। सीधा आ गए उपज, यील्ड या उपज। तो उपज जो है ना तब करेंगे जब फूल बोले तो कर्ड ये पूर्ण रूप से ठोस हो जाएंगे, पूरे विकसित हो जाएंगे, तब उसकी तोड़ाई करनी चाहिए। कब तोड़ेंगे भाई इसको? जब फूल पूर्ण रूप से ठोस हो गए, मजबूत हो गए, ठोस हो गए या पूरे विकसित हो गए तो तोड़ देते हैं फूलों को। अगेती से मिलेगी डेढ़ सौ से दो सौ क्विंटल। अर्ली वेराइटीज है तो कितना दे देगी? बोला डेढ़ सौ से दो सौ क्विंटल प्रति हेक्टेयर।
क्विंटल प्रति हेक्टेयर। अर्ली वेराइटीज, अगेती किस्मों से कितनी मिलेगी उपज? डेढ़ सौ से दो सौ quintal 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 quintal, right. और जो पचेती वाली है दो सौ से तीन सौ दे देगी। लेट वेराइटीज ये दे देगी दो सौ से दो सौ से तीन सौ क्विंटल प्रति हेक्टेयर। उह, अगेती डेढ़ सौ से दो सौ, पचेती दो सौ से तीन सौ, अगेती। चले कोई बात नहीं, अब सीधा ले चलते हैं आपको मेजर इंसेक्ट्स पे। ये क्या हो गया? से करो। अब आ जाते हैं सीधे ही कौन कौन से लगते हैं इंसेक्ट। तो मेजर इंसेक्ट्स, मुख्य कीट। तो मुख्य कीट में सबसे पहला इसमें एफिड लगता है, क्योंकि क्रूसीफेरी कुल की है तो सरसों की बहन है भाई, तो सरसों में लगेगा तो इसमें भी लगेगा। एफिड कह दो, चाहे आप माहू कह दो, चाहे मोइला कह दो, चाहे इसको आप चेपा कह दो, बात तो एक ही है, एक ही सारे। ये करते क्या है, ये पत्तियों का और पौधे के जो सॉफ्ट पार्ट होते हैं, कोमल भाग होते हैं, उनसे रस चूसते हैं। तो ये रस चूसने वाले सकिंग इंसेक्ट है भाई, रस चूसते हैं, सकिंग इंसेक्ट है, सकिंग सकिंग चषड़ की मारने वाले। इससे पत्तियां क्या होती है, पीली पड़ जाती है। रस चूसने से क्या होगा, पत्तियां हो जाएगी पीली। तो एक ही कीड़ा बोला मैंने अभी, एफिड कह दो, माऊ कह दो, मोइला कह दो, चेपा कह दो, काम क्या करता है भाई साहब, रस चूसते लगे रहते रस चूसने में, सकिंग इंसेक्ट है, और पत्तियां हो जाएगी पीली पीली। ठीक है, चलिए दूसरा इंसेक्ट वो ले लेते हैं। एक लगता है green cabbage worm, green cabbage, पत्ता गोभी वाला वर्म है, वर्म, ग्रीन केबेज वर्म या फिर केबेज लूबर, दूसरा एंड केबेज लूपर, हिंदी में बोले तो ग्रीन केबेज वर्म, और दूसरा हो गया आपका केबेज लूपर। लूपर का मतलब गोलाई बनते हुए चलना, सेमी लूपर अर्ध कुंडली मारते हुए चलना, कुंडली टाइप का सा। ये दोनों पत्तियों खाते हैं। ये दोनों कीड़े क्या करते हैं भाई, पत्तियां है खाते, पत्तियां है खाते, तो पत्तियों को तो खाते ही है और उसकी शेप को बिगाड़ देते हैं, आकृति को बिगाड़ देते हैं, आकृति को बिगाड़ देते हैं।
ठीक है। और डीबीएम ऑलरेडी हम बात कर ही चुके हैं पहले से ही, डीबीएम। उसके बाद में चलते हैं डिजीजेस, बीमारियां कौन कौन सी लगती है, मेजर डिजीजेस। तो एक तो लगता है इसमें डैम्पिंग ऑफ, आर्द्र गलन रोग, रोग डैम्पिंग ऑफ, आर्द्र गलन रोग। डायमंड बैक मोथ की बात हो चुकी है भाई, पहले कर ली थी हमने, शुरुआत में आ गया था, ले लिया था हमने, डायमंड बैक मोथ ऑलरेडी हो गया था। तो पहला कौन सा आ गया, आर्द्र गलन डैम्पिंग ऑफ, किससे होता है, राइजोक्टोनिया सोलेनाई और पीथियम एफिडर्मेटम, पीथियम एफिडर्मेटम व राइजोक्टोनिया सोलेनाई, ये दो फंजाई होती है जो मिलके करती है या दोनों इसके कारण होते हैं। कौन कौन सी, एक तो Rhizoctonia damping off, damping off, Rhizoctonia solani solani solani, दूसरा है पीथियम अल्टीमम, सॉरी इसमें एपिडर्मेटम नहीं आएगी जाती, अल्टीमम है, सॉरी सॉरी एपिडर्मेटम तो जनरली आती है, ultimum, really sorry, Pythium ultimum आएगी इसमें, स्पीसीज थोड़ी चेंज है, पीथियम अल्टीमम याद हो, हाँ नर्सरी में होता है, बिल्कुल नर्सरी में होता है भाई, नर्सरी में। तो डैम्पिंग ऑफ या आर्द्र गलन, ये Pythium ultimum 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 और राइजोक्टोनिया सोलेनाई से होता है, और लगता किधर है, नर्सरी में लगता है। छोटी जो पौध होती है उसमें ज्यादा अटैक करता है, इसके बारे में ऑलरेडी हम खूब पढ़ भी चुके हैं पहले से भी, तो मुझे लग रहा है ये क्लियर हो गया। डैम्पिंग ऑफ या आर्द्र गलन रोग या आर्द्र पतन रोग राइजोक्टोनिया सोलेनाई और पीथियम अल्टीमम, इन दोनों कवक से होता है, नर्सरी में ज्यादा लगता है। उसके बाद अगला आ गया काला सड़न, काला सड़न, तो नंबर दो ब्लैक रॉट डिजीज, काला सड़न रोग, ये होता है जेंथोमोनास कंपेस्ट्रीज बैक्टीरिया से। किससे होता है भाई, जेंथोमोनास कंपेस्ट्रीज ये जीवाणु होता है, नामक बैक्टीरिया या जीवाणु। ब्लैक रोट ब्लैक रोट जेंथोमोनास से ब्लैक रोट, ब्लैक रोट है ब्लैक रोट जेंथोमोनास से black rot, black rot, black rot, Xanthomonas से ब्लैक रोट, ब्लैक रोट है ब्लैक रोट, जेंथोमोनास से ब्लैक रोट। जेंथोमोनास में ना जेड नहीं आवे, वो आवे एक्स। रवीना बेटी एक्स आवे, जेंथोमोनास में जेड को नहीं आवे, एक्स आवे है, राइट है। चलिए अब लेते हैं बहुत इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक जो हर बच्चा जिसका इंतजार करता है। बोला सर कौन कौन से लगेंगे? Physiological, physiological disorder, physiological disorder जानते होंगे सब भाई। कोई भी हमारी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज है, शरीर में चलने वाली सभी जो उपापचयी क्रिया है, उनमें कोई डिस्टर्बेंस आ जाए, उनमें कोई डिस्टर्बेंस आ जाए, प्लांट्स के अंदर जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी चल रही है उसमें डिस्टर्बेंस आ जाए, वो कहलाता है भाई आपका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर। इसमें सबसे पहला है बटनिंग, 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 जो अभी थोड़ी देर पहले हमने बात भी किया था। क्या बात किया था कि अगेती वेराइटी को अगर आपने लेट बोया <coughs> तो बटनिंग होया। अगेती वेराइटी को, अर्ली वेराइटी को अगर लेट बनाने की कोशिश की तो बटनिंग होया, राइट है। इसमें होता क्या है, पौधा पूर्ण विकसित नहीं हो पाता। पौधा बटनिंग में क्या होता है, पौधा पूर्ण विकसित नहीं हो पाता, पौधा पूर्ण विकसित नहीं हो पाता, तो अपूर्ण रह जाता पौधा, पूर्ण विकसित नहीं। और कर्ड जो होता है, कर्ड वो छोटा रह जाएगा भाई। हाँ, दैहिक विकार, भाई साहब हिंदी में तो भूल गया मैं लिखना ही, दैहिक विकार, दैहिक मतलब बॉडी में कोई विकार आ गया तो पूर्ण विकसित नहीं होता तेरा पौधा, और कर्ड भी रह गए छोटे, कर्ड तो छोटा रह जाता है, पौधा तो विकसित नहीं, कर्ड तो छोटे रह छोटे, पौधा तो विकसित नहीं, राइट है। और सबसे बड़ा कारण है नाइट्रोजन की कमी, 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 नाइट्रोजन की कमी से बटनिंग, बटनिंग, नाइट्रोजन की कमी से बटनिंग, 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 N2 की कमी से, N2 की कमी से बटनिंग, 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 N2 की कमी से। याद ही कर डालने, कल का टाइम नहीं है हमारे पास। नाइट्रोजन की कमी से buttoning, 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 nitrogen की कमी से बटनिंग, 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 नाइट्रोजन की कमी से, कमी से बटनिंग, बटनिंग, नाइट्रोजन की कमी से, नाइट्रोजन की कमी से बटनिंग, बटनिंग। दूसरा वेरी इंपॉर्टेंट जो हर एग्जाम में आपको लगभग मिल ही जाएगा, विपटेल।
डिजीज, डिसऑर्डर, या विपटेल ही कह दो, whiptail, whiptail, whip, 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 फिर वो तो हिंदी में लिख दिया विप, विपाटेल, विपटेल, है ना। ज्यादा अम्लीय भूमि जो होती है वहां पर मोलिब्डेनम की कमी हो जाती है। बाद में थोड़ी ज्यादा जो एसिडिक सोइल होती है उनमें हो जाती है किसकी कमी? मोलिब्डेनम की, एमओ की। तो यह है इसका कारण, मोलिब्डेनम कमी से विपटेल, विपटेल, मोलिब्डेनम कमी से विपटेल, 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 मोलिब्डेनम की कमी से। ये तो सबको आता होगा, खूब गाते रहते भाई। मोलिब्डेनम कमी से विपटेल, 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 मोलिब्डेनम की कमी से। एमओ क्या हो गया भाई? मोलिब्डेनम। मोलिब्डेनम कमी से विपटेल, विपटेल, मोलिब्डेनम की कमी से विपटेल। और ये एसिडिक सॉइल में ज्यादा कमी होती है, ठीक है। होता क्या है इसमें बता दूं आपको, पत्तियों में जो मध्य सिरा होती है ना वही विकसित होती है बस। पत्ती की जो मध्य सिरा, जैसे ये पत्ती है मान लो गोभी की, तो इसकी जो ये बीच वाली सिरा ना ये तो विकसित हो जाती है, और बाकी पत्ती जो है ना वो कमजोर रह जाती है। तो पत्ती हो जाएगी जैसे कोई चाबुक बन गया। विप का मतलब क्या होता है? विप, विप, विप जानते हो? कोड़ा, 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 कोड़ा होता है ना, हंटर मारते हैं, कोड़ा, कोड़ा, हाट हाट, तो कोड़े की तरह बन जाएगी। इसका नाम ही विपटेल इसलिए हो गया जैसे कोई कोड़े की पूंछ हो, कोड़ा, कोड़ा, घोड़ा नहीं, कोड़ा, कोड़ा। तो अधिक अम्लीय भूमि में मोलिब्डेनम की कमी से हो जाता है, केवल बीच वाली ये सिरा हो जाएगी डेवलप, बाकी जो है ना साइड वाली ये कमजोर रह जाएगी, तो एक कोड़ा सा लगने लग जाएगी पत्ती, यूं रह जाएगी, यूं यूं लगेगी, यूं ऐसे लगने लग जाएगी। यहां सामान्य नहीं होकर लंबी पट्टी सी बन जाएगी। बताया ना मैंने आपको, नाम से पता लग जाता है। विप यानी होता है क्या? चाबुक, चाबुक, कोड़ा, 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 चाबुक, तो चाबुक नुमा हो जाएगी पत्ती। जरूरत नहीं, सोचने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब बीच वाली सिरा विकसित है, बाकी सब बेकार हो गई। ऐसे करते हैं। इसका कंट्रोल किससे करोगे? तो मोलिब्डेनम की कमी है तो आपको डालना पड़ेगा अमोनियम मोलिब्डेट। मोलिब्डेनम की कमी से तो डाल दे अमोनियम मोलिब्डेट। अमोनियम मोलिब्डेट कितना? वन केजी, वन केजी। याद हो गया सभी को भाई? मोलिब्डेनम कमी से विपटेल, विपटेल, मोलिब्डेनम कमी से विपटेल, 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 विपटेल। डालोगे क्या? अमोनियम मोलिब्डेट, अमोनियम मोलिब्डेट। और कैसे भी करके आप उसका एक दूसरा, ये तो ये डालो तो मोलिब्डेनम की कमी नहीं रहेगी, और दूसरा कैसे भी करके भूमि का पीएच लेके आओ साढ़े छह के आसपास, चुन्ना डालो, अम्लीय मृदाओं किस सुधारते हैं? चूना, चूना। तो चूना डालो या कुछ भी करो, मिट्टी का पीएच आना चाहिए साढ़े छह तक, ज्यादा अम्लीय नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि ज्यादा अम्लीय होगी मोलिब्डेनम नहीं मिलेगा, मोलिब्डेनम नहीं मिलेगा विपटेल हो जाएगा, विपटेल हो जाएगा तो पत्तियां बन जाएगी विप जैसी, चाबुक जैसी बन जाएगी, केवल मध्य सिराई डेवलप रह जाएगी, बाकी डेवलपमेंट नहीं रह पाएगा। समझ में आ गया होगा सभी को। अब आ गया नेक्स्ट वाला ब्लाइंडनेस। तीसरा जो डिसऑर्डर आ गया उसका नाम है ब्लाइंडनेस, अंधापन। अंधापन या ब्लाइंडनेस। इसमें क्या होता है, ऊपर वाली जो बड है, ऊपर ऊपर की जो बड है, कलिका है, वो रहती ही नहीं, कर्ड बनता ही नहीं, तो ऊपरी कलिका रहित पौधा हो जाता है। क्या होता है इसमें, ऊपरी कलिका रहती ही नहीं, ऊपरी कलिका रहित पौधा बन जाता है। एक बात। दूसरा क्या होगा, कर्ड बनेगा ही नहीं, जब कलिका ही नहीं है कर्ड नहीं बनेगा, कर्ड नहीं बनता, अंधो हो जी, आंख है ही को नहीं। इसका नाम अंधा क्यों पड़ा? क्योंकि बड को, कलिका को आंख भी बोलते हैं, तो आंख है ही नहीं, कलिका ही नहीं, ऊपर आंख ही नहीं है पौधे की, ऊपर वाली कलिका ही नहीं है, तो that will be blindness. Blindness ये कम तापमान से होता है कई बार, तो ब्लाइंडनेस कई बार कम तापमान से हो जाता है, तापमान अगर कम रह गया तो हो जाता है, और कई बार कीटों से भी कलिका नष्ट हो सकती है, ऊपर वाली कीट भी कलिका नष्ट कर सकते हैं, कीटों द्वारा कलिका नष्ट, ये भी कारण हो सकता है। तो दो ही मोटे कारण है, या तो टेम्परेचर से, कम तापमान से हो सकता है, या फिर <clears throat> दूसरा कारण क्या बताया मैंने, अगर शुरुआती टाइम में, शुरुआती दौर है तो कम तापमान से हो सकता है, या फिर कीट कलिका वलिका को नष्ट करके भी ऐसा कर सकते हैं। अब आ गया होलोस्टेम, होल, होल खोखला, होलो क्या होता है, खोखला, खोखला बापू। तो चौथा आ गया होलो, H O double L O W, इसका मतलब ही क्या होता है सर, खोखला होता ही। स्टेम बोले तो तना, तो होलो स्टेम, तो होलो स्टेम का मतलब तना जो है ना खोखला हो जाएगा, पौधे की ज्यादा वृद्धि हो जाएगी और तना रह जाएगा खोखला। पादप वृद्धि ज्यादा हो गई, अगर पौधे की वृद्धि ज्यादा हो गई मतलब इस, इस होलो स्टेम में, और तना रह गया खोखला, पौधो तो लंबो लंबो, तनो तो खोखलो खोखलो, पौधो तो लंबो ये लंबो। और ये होता है नाइट्रोजन ज्यादा देने से। वृद्धि कब होगी? पादप वृद्धि, वृद्धि के लिए जिम्मेदारी कौन होता है? नाइट्रोजन। तो ये अधिक नाइट्रोजन से होता है, अधिक N2 होने से, नाइट्रोजन ज्यादा तो होलो स्टेम रहा, नाइट्रोजन ज्यादा होलो स्टेम रहा। होलो बोले तो खोखला, नाइट्रोजन ज्यादा होगी इसका मतलब पादप की वृद्धि ज्यादा हो गई, तना रह गया खोखला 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 खोखला। उसके बाद में नंबर फाइव, नाइट्रोजन ज्यादा रे ज्यादा रे ज्यादा रे तो वृद्धि भी ज्यादा रे, तना रह गया खोखला रहा खोखला रहा, तो क्या हो गया? नाइट्रोजन की अधिकता से होलोस्टेम, ज्यादा रहे नाइट्रोजन से होलोस्टेम। अब आ गया क्लोरोसिस नंबर फाइव, क्लोरोसिस, हरिमाहीनता, हरा रंग का कम हो जाना। क्लोरोसिस का मतलब क्लोरोफिल का कम हो जाना, क्लोरोफिल क्लोरोफिल क्लोरोफिल। तो हरिमाहीनता या हरिमाहीनता मतलब हरे रंग का उड़ जाना, पर्णहरित का कम हो जाना। तो यहां पर क्या होता है, जो सिराओं के बीच का जो गेप है वो पीला और सिराएं हरी हरी रहती है। क्लोरोसिस इसमें ऐसे इस तरह से होता है जैसे ये कोई पत्ती है तो इसकी सिराएं ना ये तो रह गई हरी की हरी, लेकिन इसके बीच का जो गेप है ये वाला, यहां पे पीलापन आ गया, रंग उड़ गया, यहां पर उड़ गयो रंग सिरा के बीच में, ये वाली प्रॉब्लम होती है। समझ में आ रहा होगा भाई, हरी हरी सिराए बीच में पीला पड़ गया, बीच में से हरा रंग उड़ गया उड़ गया, राइट है भाई। कल की क्लास नहीं चल पाई बेटा, कल को टेक्निकल इश्यू था, प्रॉब्लम थी थोड़ी। हाँ, हर पर्णहरित कम हो गया, क्लोरोफिल चला गया, बीच बीच का क्लोरोफिल उड़ गया, पीला पड़ गया बस। और आपको पता है क्लोरोफिल या पर्णहरित का मुख्य अवयव कौन? सर मैग्नीशियम। पर्णहरित का मुख्य अवयव कौन? देखो सिराए तो हरे हरे, बीच में पीलो रा पीलो, सिराए तो हरे रा हरे, बीच में, इसको बोलते हैं अंतःशिरीय हरिमाहीनता। एक्चुअली इसको बोलते हैं interveinal chlorosis, interveinal chlorosis, interveinal chlorosis, interveinal chlorosis. समझ में आ गया होगा? और ये किससे होता है आपको पता है? पर्णहरित तो हमेशा, पर्णहरित का मुख्य अवयव, पर्णहरित को इंग्लिश में कहते हैं क्लोरोफिल, इसका मुख्य अवयव होता है मैग्नीशियम, मेन कंपोनेंट होता है एमजी। तो एमजी की कमी हो गई मान लेते हैं, एमजी कमी हो गई तो पर्णहरित की कमी हो गई, और पर्णहरित की कमी हो गई तो हो गया क्लोरोसिस। तो एमजी की कमी से क्लोरोसिस भी रहा है। ये दो वेरी मोस्ट क्वेश्चन हो गए, वेरी मोस्ट दो क्वेश्चन हो गए यहां। क्या कि मेन कंपोनेंट या major component of the chlorophyll magnesium, major component of the chlorophyll, पर्णहरित का मुख्य अवयव मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम कमी से क्लोरोसिस क्लोरोसिस क्लोरोसिस। अगला आ गया रिसिनेस, अगला डिसऑर्डर आ गया भाई रिसिनेस।
ऋषिनेस छह नंबर का ऋषिनेस, ये मतलब सॉफ्ट टाइप का हो जाता है इसके अंदर। ऋषिनेस में क्या होती है, आनंद आ गया, थैंक यू बेटा। ऋषिनेस, ऋषिनेस, इसमें कार्ड रह जाता है छोटा, छोटा सा कार्ड, मुलायम है कर्ड, छोटा सा कर्ड, मतलब तो सो फूल आ रहे हैं, वो भी सॉफ्ट टाइप का आ रहा है, तो ऋषिनेस है, ऋषिनेस ऋषिनेस, छोटा सा कर्ड, वो भी ऊपर से मुलायम, मुलायम मतलब गठन सही सही नहीं होता उसका, छितरा छितरा सा रहता है, कर्ड छोटा रह जाता है, कर्ड का जो गठन है फूल का, कर्ड का गठन सही नहीं होता है, और वो कैसा रह जाएगा, छितरा छितरा, बिखरा बिखरा सा रह जाएगा, छितरा हुआ ही रह जाता है। मुझे लग रहा है सबको आ रहा है भाई। ऋषिनेश ऋषिनेश है, कर्ड है छोटा, कर्ड मुलायम हो गया भैया ऋषि ने, कर्ड है छोटा, कर्ड मुलायम हो गया भैया ऋषिनेश, कर्ड है छोटा, कर्ड मुलायम हो गया भैया ऋषिनेश। और ये होता है ज्यादा तापांतरण से। एक दो कारण है ऋषिनेश के, एक तो अधिक तापांतरण, अधिक तापांतरण का मतलब क्या होता है, बार बार में तापमान ज्यादा होता है या बार बार अधिक तापमान नहीं, अधिक तापमान नहीं बोलेंगे इसको, अधिक तापांतरण। अधिक तापांतरण का मतलब कभी गर्मी हो गई, फिर थोड़े दिनों बाद में वापस ठंड हो गई, फिर कभी गर्मी हो गई, ऐसे ताप का ज्यादा अंतर होता है, ताप बार बार बदलता रहता है तब होता है भाई। अधिक तापमान से नहीं होता, आप समझिए इसको, अधिक तापमान से भी हो सकता है, फिर वापस कम हो गया, फिर तो कम ज्यादा कम ज्यादा, इससे होता है। अधिक तापमान नहीं, अधिक तापांतरण, बोर्ड पे लिख दिया मैंने, ताप में बार बार अंतर आने से होता है। और दूसरा नाइट्रोजन की अधिकता से होता है। तो ऋषिनेस ऋषिनेस अधिक तापांतरण, ऋषिनेस ऋषिनेस नाइट्रोजन ज्यादा, ऋषिनेस ऋषिनेस अधिक तापांतरण, ऋषिनेस ऋषिनेस नाइट्रोजन ज्यादा, नाइट्रोजन ज्यादा रे ज्यादा रे, ऋषिनेस हो गया, होलोस्टेम भी हो गया, ऋषिनेस भी हो गया, होलोस्टेम भी हो गया। और अधिक तापांतरण है तो ऋषिनेस तो हो गया, ज्यादा रे नाइट्रोजन, होलोस्टेम हो गया, ज्यादा रे नाइट्रोजन, ऋषिनेस हो गया, हो गया। चलिए browning, the last browning number I think सात, चलो सात, ब्राउनिंग।
ब्राउनिंग, निंग, भूरापन, हिंदी विच बोला है भैया भूरापन, पन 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 आ गया भूरापन। ये बोरोन की कमी से होता है। इसको तो बच्चे याद ही कैसे करते हैं, बोरोन की कमी से ब्राउनिंग, मोलिब्डेनम की कमी से विपटेल। ये बोरोन की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? बोरेन, बोरोन की कमी से होता है, बोरोन की कमी से, बोरोन की कमी से ब्राउनिंग, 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 ब्राउनिंग। क्या करो तो भूमि में जब रोपाई करें ना, रोपाई, भूमि में रोपाई से पहले, भूमि में रोपाई जब करेगा गोभी की से पहले बोरेक्स डाल दे भाई। पहले क्या कर दे, दस से पंद्रह किलो बोरेक्स डाल दे। बोरोन का सबसे बढ़िया स्रोत कौन? Sir borax. बोरोन का सबसे बढ़िया स्रोत या सोर्स कौन? Borax, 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 borax. तो बोरेक्स डाल दे, कितना डालेगा? दस से पंद्रह किलो, ये दस से पंद्रह किलो प्रति हेक्टेयर डाल दे borax, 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 दस से पंद्रह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बोरेक्स सुहागा। और अगर खड़ी फसल में हो गई प्रॉब्लम तो दो से तीन ग्राम, खड़ी फसल की बात चल रही भाई, अगर खड़ी फसल में दिक्कत आ गई खड़ी फसल में तो दो से तीन ग्राम प्रति लीटर, दो से तीन ग्राम प्रति लीटर बोरेक्स का गोल छिड़क दो। तो लिया तो बोरेक्स ही, लिया तो बोरेक्स ही, लिया तो बोरेक्स ही। तो बोरोन की कमी से, बोरोन की कमी से ब्राउनिंग है ना, और मोलिब्डेनम की कमी से विपटेल, नाइट्रोजन की अधिकता ऋषिनेस, होलोस्टेप, हो गई पूरी फूल गोभी। शाम को मिलेंगे आज सात बजे, आज कोई वो नहीं, छुट्टी नहीं, दो दिन से छुट्टी चल रही थी शाम वाली क्लास की। शाम को मिलेंगे शानदार क्वेश्चंस के साथ। अगर आपको नोट्स चाहिए तो nine double zero one double zero one three one four पे व्हाट्सअप कीजिए। अगर आपको नोट्स चाहिए तो केवल इसी नंबर पे व्हाट्सअप करें। आप अगर किसी और नंबर पे कर रहे हैं तो हो सकता है लिंक आपको नहीं मिल रहा होगा। ये वाले नंबर पे आप करें व्हाट्सअप। आपको नोट्स चाहिए, आपको क्वेश्चन चाहिए, डेली की तीस क्वेश्चन के आपको जो है ना प्रैक्टिस पेपर चाहिए, तो ये वाले नंबर है जिसपे आप व्हाट्सअप करें, ग्रुप लिंक लिख के, आपको मिलने वाला है एक लिंक, उस लिंक से ज्वाइन कर ले और बने रहिए हमारे साथ। फिर मिलेंगे शाम को सात बजे क्विज के साथ, तूफानी क्विज राजधानी फाउंडा ब्रेन दंगल के साथ। तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खेर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।
Agriculture में है शानदार करियर और Agriculture मतलब राजधानी फाउंडा PachKodia JAIPUR राजस्थान।
Agriculture में राजस्थान ही नहीं, नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें।
राजधानी फाउंडा ने इस साल दी है ICAR में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी राजधानी फाउंडा PachKodia के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90 प्रतिशत बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी ने मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी।
दसवीं से बारहवीं साइंस व Agriculture में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि।
प्रकृति की गोद में 10 बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी ICAR, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP PachKodia JAIPUR में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one four.